नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको बताने जा रहा हूँ कि जो पिनाइल होता है उसका साइज़ नेचुरली हम कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, क्या फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण जो पिनाइल पेनिस है उसका साइज़ छोटा रह जाता है और क्या फैक्टर्स हैं जिससे साइज़ कई बार बढ़ता है और कब तक पिनाइल का ग्रोथ हो सकता है नेचुरली और नॉर्मल साइज़ क्या होता है। देखिए, पहले समझते हैं अब इसको ट्रीट कैसे करें, साइज़ कैसे बढ़ाया जाए। तो WhatsApp number मेरा डिस्क्रिप्शन में है, आप उस पर जाके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं मैसेज के साथ, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें। तो स्टार्ट करते हैं। जो पिनाइल है उसका नॉर्मल साइज़ होता है 5.1 इंच से लेके 5.5 इंच तक, पर किस केस में? इरेक्ट केस में। जब पेनिस तनाव में होगा उस समय आपका ये साइज़ नॉर्मल है 5.1 इंच से लेके 5.5 इंच तक। ऐसा स्टडीज़ हुआ, स्टडीज़ में देखा गया कि ये नॉर्मल मेल का साइज़ है। उसके अलावा एक पिनाइल का विड्थ होता है, इसको भी बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, अब मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा नॉन सर्जरिकल मेथड बिना किसी ऑपरेशन के। ठीक है, पहली चीज, अब जो मन में क्वेश्चन आता है आप लोगों के कि पिनाइल का साइज किस एज में बढ़ना शुरू करता है, तो 12 से लेके 16 साल की उम्र में ये लड़कों का साइज बढ़ना लगता है। और कब तक बढ़ता है, किस एज तक फिजियोलॉजिकली ये बढ़ेगा, 18-21 साल की उम्र तक पिनाइल का साइज एक एडल्ट साइज में आ जाता है। ठीक है, अब पिनाइल का साइज बढ़ने के पीछे कोई हार्मोन है जो रोल प्ले करता है? यस, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन एक रोल प्ले करता है हमारी बॉडी में। अगर आपकी बॉडी में सीरम टेस्टोस्टेरोन हार्मोन लेवल अच्छा है तो मसल बनेगा। कई बार क्या होता है, खूब एक्सरसाइज कर रहे हैं, जिम कर रहे हैं, बॉडी बन ही नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि वो हार्मोन डेफिशिएंट है। तो उसी हार्मोन की वजह से पिनाइल डेवलपमेंट में भी हेल्प मिलती है। समझते हैं पूरा अच्छे से। ठीक है, एक चीज़ ये हो गई। अब कई बार क्या होता है, बचपन में ही या जवानी में ही, 15-16 साल की उम्र में ही ये हार्मोन डेफिशिएंट होता है तो माइक्रो पेनिस हो जाता है इसकी वजह से, या हाइपोगोनेडिज्म हम जिन्हें बोलते हैं, छोटा पेनिस का साइज आने लग जाता है। जब भी कोई फिजिकल रिलेशन बनता है या इंटरकोर्स होता है, आप इंटीमेट होते हैं अपने पार्टनर के साथ, तो एक क्वेश्चन ये आता है, क्या पिनाइल साइज मैटर करता है? तो आंसर है नहीं। आपके इरेक्शन के लिए, सेटिस्फैक्शन के लिए पिनाइल साइज मैटर नहीं करता। तो फिर क्या मैटर करता है? मैटर करता है ब्रेन। जितने भी हार्मोन रेगुलेट हो रहे हैं वो सब ब्रेन से। आपका जो परफॉर्मेंस है, जो इरेक्शन आ रहा है, जो आपको इजैकुलेशन हो रहा है अर्ली समय से पहले, या इजेक्शन पूरा नहीं आ पा रहा है इरेक्शन पूरा नहीं आ पा रहा है, पिनाइल में तनाव पूरा नहीं आ पा रहा है, तो वो ब्रेन की वजह से साइकोलॉजिकल फैक्टर है। कुछ एनाटॉमिकल फैक्टर्स भी होते हैं, उसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है erectile dysfunction by Dr.Hemant sharma, YouTube पे आप देख सकते हैं, या premature ejaculation by Dr.Hemant sharma YouTube पे देख सकते हैं। ऐसा लिखेंगे यूट्यूब पे तो मिलेगा। तो अगर आपका इरेक्शन पूरा नहीं आता है तो साइज पूरा नहीं दिखेगा, पहली चीज़। दूसरा, प्रीमैच्योर इजैकुलेट हो रहा है तो साइज प्रॉपर अटेन नहीं हो पा रहा है, ये चीज़ हो गई। अब मैंने बोला था कि भाई साइज कैसे बढ़ाएं, तो साइज के लिए मैंने बताया हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है सीरम टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन अगर ज़्यादा है तो क्या होगा बॉडी में, कम है तो क्या होगा। If testosterone high in body और if testosterone low in body, इस पे भी मैंने वीडियो बना रखा है, यूट्यूब पे आप देख सकते हैं डिटेल में जानने के लिए। बाकी मैं यहाँ पे अपनी तरफ से सारी चीज़ें समझाऊंगा कि पिनाइल ग्रोथ में क्या रहेगा। तो मैंने बताया साइज़ कोई मैटर नहीं करता, चाहे सात इंच हो, चाहे साढ़े छः इंच हो, या पाँच इंच हो, या कुछ केस में चार इंच है, तो सिर्फ ये एक ब्रेन का वहम है और कुछ नहीं है। अब उसके अलावा जैसे क्वेश्चन आता है कि भैया आपको साइज़ बढ़ानी है, तो बहुत सारे कॉस्मेटिक सर्जन्स हैं, डॉक्टर्स हैं जो ऑपरेट करते हैं, पिनाइल का साइज़ ऑपरेशन से बढ़ाते हैं। तो उनसे अगर बात करोगे तो वो तो एक ही बात बोलते हैं कि कोई मेडिसिन नहीं, कोई थेरेपी नहीं, सीधा पिनाइल का साइज़ सर्जरी से बढ़ा लो। तो देखो इसके पीछे मैं आंसर देता हूँ, ऐसा नहीं होता। पिनाइल साइज़ बढ़ता है योगा, मेडिटेशन, डाइट। अभी तक कोई मेडिसिन अप्रूव नहीं हुआ है पिनाइल साइज बढ़ाने के लिए, पर फिर भी कुछ मेडिकेशंस वर्क करता है, ठीक है। तो प्रॉपर एफडीए अप्रूव नहीं है पर है प्रॉपर, अगर हम गाइडेंस दें तो पिनाइल साइज इंप्रूव किया जा सकता है। अगर आप बारह से सोलह साल, पंद्रह साल की उम्र में है तब तो पिनाइल साइज बढ़ ही जाएगा, क्योंकि उस समय तो ग्रोथ हो ही रही है, तो उसको बढ़ाने में हेल्प की जा सकती है। पर एक इक्कीस साल के बाद की उम्र आ गई, उसके बाद इरेक्शन नहीं आ रहा, ये सारी चीज़ें नहीं हो रही, तब भी हेल्प की जा सकती है, ठीक है, तब भी बढ़ाया जा सकता है फिजियोलॉजिकली। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे, तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर बने रहें तो मैं आपको समझाता हूँ। इसमें क्या होता है कि, आ, पिनाइल की ग्रोथ के लिए आपको कुछ, आ, डाइट अच्छा प्रॉपर लेना पड़ेगा, ठीक है। कुछ, आ, पिनाइल पंप्स वगैरह भी आते हैं जो कि पाँच से छः घंटे आप लगा के रखेंगे, जो कोई सर्जरी नहीं है, ऑपरेशन नहीं है, तो देखा गया है कि उससे भी थोड़ा साइज़ बढ़ता है। उसके अलावा डाइट का फैक्टर मैंने बताया, थोड़ा साइज़ बढ़ जाएगा। उसके अलावा मेडिसिन्स, न्यूट्रिशंस वगैरह हम दे सकते हैं पेशेंट को कि आपका इरेक्शन प्रॉपर बना रहे, वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब जैसे कई बोलेंगे कि पिनाइल का साइज़ कैसे बढ़ेगा, तो मैं ये बताता हूँ। देखो, जब आप जिम करते हो तो बाइसेप्स का साइज़ बनता है, जिम करते हो थाई का साइज़ बनता है, जिम करोगे चेस्ट का साइज़ बनता है, तो पिनाइल का साइज़ भी बनेगा। इसके लिए भी कुछ एक्सरसाइज है, जैसे स्क्वाट्स आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी। तो अब सर्जरी में क्या होता है वो भी मैं समझाता हूँ। सर्जरी में क्या होता है, सर्जरी पहली चीज़ तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, कोई ऑपरेशन मत कराओ, क्योंकि जैसा आपको ऊपर वाले ने बनाया है, जिसे हम गॉड बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं, ईश्वर, अल्लाह, जो भी है, जिन्होंने बनाया है वो बेस्ट आपको बनाया है, उसे छेड़छाड़ मत करो। हाँ, अगर आपको कुछ नेचुरल तरीके मिलते हैं जिससे आपका इरेक्शन अच्छा बना रहे, तनाव अच्छा रहे, और विड्थ भी अच्छी हो नेचुरली, तो वो एक इफ़ेक्टिव मेथड है। जैसे मसाज वगैरह वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ऑयल्स अप्लाई कर सकते हैं। बोलते हैं ये सब मत करो, सिर्फ सर्जरी करा लो डायरेक्ट कि मुर्गा है कटने आया है अब उसको काटना ही है, तो ऐसे मत करो, नेचुरल मेथड से अप्लाई करो, साइंटिफिक एविडेंस है इनके लिए। और इस चीज़ को दिमाग से निकाल दो, साइज़ छोटा है बड़ा है, इसको ज़्यादा दिल पे मत लो और अपना नॉर्मल वर्क करो, हेल्दी डाइट रखो, स्क्वाट्स करो, योगा करो। कीजेल्स एक्सरसाइज एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके सेक्सुअल लाइफ में। और सारा खेल ब्रेन का है, सारा एक्साइटमेंट ब्रेन से आता है, इन सब चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना होता। फिर भी अगर ये चीज़ें डिस्टर्ब कर रही है तो उनका सॉल्यूशन होता है, ठीक है, with nutrition, diet, meditation, yoga, ठीक है, और थोड़ा सा थेरेपी, हाइड्रेशन वगैरह आपको अच्छा करना है। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी, बाकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ें पॉसिबल होती है दुनिया में। और मैं ये बताऊंगा, सर्जरी अगर आप कराते हैं तो सर्जरी के कॉम्प्लिकेशन भी होते हैं, ब्लीडिंग हो सकती है, घाव हो सकता है, वुंड हो जाता है, एब्सेस हो जाता है, कई बार घाव भरता नहीं है, कई बार वो सेंसेशन ही नहीं रहता है पिनाइल में, वो मज़ा ही नहीं रहेगा आपको, है ना। तो ऐसे केसेस भी हम लोग देखते हैं। तो बेस्ट यही है कि नेचुरल मेथड्स अपनाएं और एज कम है। कई बार क्या होता है, इरेक्शन ही नहीं आ रहा तो आपको लगेगा पिनाइल साइज़ छोटा है, तो एक्चुअल में पिनाइल साइज़ तो छोटा नहीं है, वो पूरा तनाव आता ही नहीं है, इसलिए पता चलता ही नहीं, विड्थ का भी पता नहीं चलता। तो जब प्रॉपर इरेक्शन आए हंड्रेड परसेंट और प्रीमैच्योर इजैकुलेशन नहीं हो, तब आप प्रॉपर साइज़ देख सकते हैं। कई बार क्या होता है, इरेक्शन ही नहीं बन रहा, फिर लग रहा है कि साइज़ तीन इंच ही है। और ये जो 5.1 इंच टू 5.5 इंच मैंने बताया, ये है कंप्लीट इरेक्शन पे, जब पिनाइल पूरा खड़ा रहेगा तब। तो लास्ट में thank you, धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और अपॉइंटमेंट चाहिए तो WhatsApp number मेरा डिस्क्रिप्शन में, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें। Thank you, धन्यवाद, गुड बाय, नमस्कार।